कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के ऊपर। अगर आप लोग डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट और ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपके पोर्टफोलियो का 50% अलोकेशन म्यूचुअल फंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में पोर्टफोलियो बनाओगे तो आपको पूरे मार्केट का एक्सपोजर मिलेगा। बल्कि आपने खुद पोर्टफोलियो बनाया होगा तो आपके पोर्टफोलियो में 10, 15, 20 स्टॉक्स से ज़्यादा स्टॉक्स नहीं होंगे। और आपकी प्रोफाइल को देखते हुए आपको कौन सा फंड सही रहेगा वो आपको जानना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सजेस्ट करूँगा।
सो इंडिगो रिसेंटली ही अगर हम देखते हैं तो रिज़ल्ट के बाद स्टॉक के अंदर काफ़ी पिटाई हो रही थी। रिज़ल्ट्स आने के बाद यहाँ पर देख रहे हैं तो 16% की गिरावट हमें इमीडिएटली देखने को मिली हुई है। थोड़े बड़ी टाइम फ्रेम का अगर मैं चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूँ तो अभी भी स्टॉक्स ने कोई बढ़िया सा रिटर्न बना के नहीं दिया हुआ है, ठीक है। जो भी लोगों ने 2019 में बाय किया होगा टिल डेट पैसा नहीं बना है, ठीक है। सो यहाँ पर जिस तरह का चार्ट का स्ट्रक्चर बना हुआ है, अभी भी हायर लेवल्स आएंगे ना तो हमें सेलिंग देखने को मिलेगा। इक्कीस सौ रुपये के आसपास अगर ये स्टॉक्स आ गया वापस तो वापस हमें सेलिंग आता हुआ दिखाई देगा। बट पहले तो टू थाउजेंड रुपीज़ भी ब्रेक करना थोड़ा डिफ़िकल्ट है, ठीक है। सो मेरे हिसाब से इंडिगो को आप लोगों को अवॉइड करना चाहिए। जिन लोगों के पास खुद का नॉलेज नहीं है उन लोगों को ये स्टॉक्स अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जिस तरह के चार्ट के स्ट्रक्चर बने हुए हैं, थोड़ा हायर लेवल भी आएगा ना तो हमें सेलिंग देखने को मिलेगा। बट हाँ, रिजल्ट्स आने के बाद इतना गिरावट हो गया तो एक पुल बैक भी ज़रूर से बनेगा, एक पुल बैक भी आएगा। आज के डेट में ही मैं देख रहा हूँ तो करीबन 2.45% का मूव हमें देखने को मिला हुआ है। सो यहाँ से अगर हम रिस्क लेते भी हैं, सो मैंने मोटा मोटी आपको बताया कि 10% का कुछ गेन हो सकता है, इक्कीस सौ रुपये के आसपास पहुंच सकता है स्टॉक, ठीक है। बट उसके लिए टू थाउजेंड रुपीज़ भी एक हर्डन है। तो यहाँ से सौ रुपये का मूव मतलब पाँच परसेंट का रिस्क हुआ। सो अगर one is to one is to two, one is to three का अगर हम सोचते हैं, उस हिसाब से अगर हम प्लान करते हैं तो मेरे हिसाब से और देखो जिसके पास खुद का नॉलेज हो ना, वही ये लोग, वही ये स्टॉक के अंदर काम कीजिएगा, ठीक है। तो करंट मार्केट प्राइस जो 1901 रुपीज़ के आसपास है, यहाँ पर एटलीस्ट 50% क्वांटिटी आप ले लो और बाकी का 50% क्वांटिटी आपको लेना है 1850 के आसपास, अगर लोअर लेवल आते हुए आते हैं तो ही, ठीक है। और उसके बाद फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है, वो है 1800 का। सो, अगर दोनों लेवल्स मेरे ट्रिगर हो जाते हैं तो हमारा एवरेज प्राइस हो जाएगा 1875 रुपीज़। और मैंने बताया कि 2000 रुपीज़ तक पहले स्टॉक जाएगा, वहाँ से थोड़ा सेलिंग आएगा और वापस 2100 का अपमूव हमें देखने को मिल सकता है। सो इजीली सब कुछ हमारे फेवर में गया तो वन इस टू थ्री आसानी से हमें मिल सकता है। तो जिस तरह से मैंने बताया है, कैलकुलेटेड रिस्क इसी तरह से लिया जाता है। सो यही इसी तरह से किसी को भी काम करना हो तो आप स्टॉप लॉस लगा के काम कर सकते हो।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।